Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका हरियाणा पुलिस मेल कांस्टेबल का 2 नवंबर का इवनिंग शिफ्ट का पेपर हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके इवनिंग शिफ्ट के एग्ज़ाम में प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हरियाणा पुलिस से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि सीआरपीसी की धारा इकतालीस ए के अनुसार पुलिस अधिकारी एक नोटिस जारी करेगा जिसमें कथित आरोपी को संज्ञेय अपराध करने के बावजूद उसके सामने या फिर अन्य ऐसे स्थान पर पेश होने का निर्देश दिया जाएगा, जैसा कि उन सभी मामलों में नोटिस में जो है निर्दिष्ट है जहां किसी व्यक्ति की गिरफ्तारी की आवश्यकता नहीं है। तो ये जो आपका किस में प्रावधान दिया गया है, तो ये आपका धारा इकतालीस की उपधारा एक के प्रावधान में दिया गया है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले नेक्स्ट जीके का आपका पूछा गया था कि निम्नलिखित में से किस देश को जो है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में वीटो पावर नहीं है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में जो वीटो पावर का जो शक्तियां है ना, ये आपके अस्थायी सदस्य देश को दिए गए हैं। और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में जो अस्थायी सदस्य देश है वो आपके पांच अस्थायी सदस्य देश हैं, लेकिन भारत जो है यह आपका संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य देश है। तो अस्थायी सदस्य देश को जो है वीटो पावर नहीं दिया गया है। तो भारत ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि स्वेज नहर ये जो है किसको जोड़ता है। तो देखिए ये जो स्वेज नहर है ना, ये लाल सागर को भूमध्य सागर से जोड़ता है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि आलू पर बने निशानों को क्या कहा जाता है। तो देखिए आलू पर जो बने निशान होते हैं ना, उसे आंख कहा जाता है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका साइंस से प्रश्न था कि शाकाहारियों को क्या कहते हैं। तो देखिए शाकाहारी जो होते हैं वो आपके क्या होता है, तो पौधे होते हैं, और पौधे को अन्य क्या कहा जाता है, तो प्राथमिक उपभोक्ता भी कहा जाता है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका जीके का प्रश्न है कि नीरू मीरू यानी जल और आप कार्यक्रम ये जो किस राज्य में शुरू किया गया था। तो देखिए ये जो नीरू मीरू जो कार्यक्रम है ना, ये आंध्र प्रदेश राज्य में शुरू किया गया था। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका कंप्यूटर से प्रश्न आया था कि विशेष कैरेक्टर जो सामान्यतः कीबोर्ड से टंकित नहीं किए जा सकते हैं वे क्या कहलाते हैं। तो देखिए विशेष कैरेक्टर जो सामान्यतः कीबोर्ड से टंकित नहीं होते हैं उसे जो है इक्वेशन कहा जाता है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका एक और आपका कंप्यूटर से प्रश्न आया था, आर टी ओ एस के लिए क्या आता है? तो देखिए आर टी ओ एस का जो फुल फॉर्म होता है ना, वो रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका जीके के प्रश्न है कि भारतीय संविधान के बारे में निम्नलिखित पर विचार करें, जहाँ पे पहला में आपका समान नागरिक संहिता दिया हुआ है, शराब के सेवन का निषेध दिया गया है, ग्राम पंचायत को बढ़ावा देना, कुटीर उद्योगों को बढ़ावा देना, या फिर उपरोक्त किसका जो है ये सब हिस्सा दिया हुआ है। तो देखिए ये जो चारों है ना, ये आपके किसके हिस्सा है? तो ये राज्य नीतियों के निर्देशक सिद्धांत का हिस्सा है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात कर ले राज्य नीति निर्देशक सिद्धांत, ये जो आपके किस अनुच्छेद में है, तो ये आपके 36 से इक्यावन में आते हैं। और भाग की बात कर ले तो ये आपके भाग चार में आते हैं। और बात कर ले राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, ये जो है किस देश से लिए गए हैं, तो ये आपके आयरलैंड देश से लिए गए हैं। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, विश्व श्रम संगठन का मुख्यालय ये जो आपका कहाँ पर है, यानी यहाँ पे पूछा गया कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहाँ पर है, तो ये आपका जेनेवा में है। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात कर ले आईसीजे का मुख्यालय कहाँ पर है, यानी इंटरनेशनल कोर्ट जस्टिस का मुख्यालय कहाँ पर है, तो ये हेग नीदरलैंड में है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका साइंस से प्रश्न आया था कि चोट लगने पर पौधे की कौन सी गति प्रेरित होती है, तो देखिए चोट लगने पर पौधे की जो गति है ना, ये आपका ट्रोमेट्रोपिज्म गति जो है प्रेरित होता है। तो ट्रोमेट्रोपिज्म ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका आया था कि द रिपब्लिक नामक पुस्तक ये जो है किसके द्वारा लिखा गया है, तो देखिए ये जो द रिपब्लिक नामक पुस्तक है ना, ये अरस्तु के द्वारा लिखा गया था। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका कंप्यूटर से आया था कि एक वर्ड दस्तावेज में किसका प्रयोग जो है एक अक्षर को केवल एक बार टंकित करने के लिए होता है। तो देखिए किसी भी वर्ड दस्तावेज में जो है एक अक्षर को टंकित करने के लिए जो है मेल मर्ज का जो है प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है, तो देखिए भारत में खारे पानी की जो सबसे बड़ी झील है ना, ये चिल्का झील है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। और आपको कमेंट करके जवाब देना है कि ये जो चिल्का झील है ये किस राज्य में है भारत के, तो ये आपको कमेंट करके जरूर जवाब देना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि प्रत्येक एंथर लोब में कितने परागकोश जो है वो मौजूद होते हैं, तो देखिए प्रत्येक एंथर लोब में जो है ये आपके दो परागकोश जो है वो मौजूद होते हैं। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका इकोनॉमिक्स से आया था कि इनमें से किस प्रकार की खेती में जो है प्रति एकड़ उपज कम होने पर भी प्रति व्यक्ति उपज जो है वो अधिक होता है। तो देखिए प्रति एकड़ उपज कम होने पर भी जो प्रति व्यक्ति उपज अधिक होता है ना, ये किस प्रकार की खेती में होता है, तो ये आपका व्यापक व्यावसायिक अनाज की खेती में होता है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका रीजनिंग से आता कि सेलर्स का संबंध अगर क्रिब्यू से है तो सीप का संबंध जो ये किससे होगा, तो देखिए सेलर्स का संबंध जो है क्रिब्यू से है तो सीप का संबंध जो है ये फ्लोक से होगा। ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट आपका जीके से था कि अर्जुन अवार्ड की स्थापना वर्ष 1961 में हुआ था। यह जो है कितने वर्ष तक निरंतर बेहतरीन प्रदर्शन के लिए खिलाड़ियों को दिया जाता है? तो देखिए ये जो आपका अर्जुन अवार्ड है ना, इसकी स्थापना 1961 में हुआ था और ये जो है पिछले चार वर्ष की अवधि तक निरंतर प्रदर्शन, बेहतरीन प्रदर्शन के लिए जो है खिलाड़ियों को दिया जाता है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि पावर पॉइंट में word out sorry word art का प्रयोग करते हुए आप आसानी से क्या बना सकते हैं? तो देखिए पावर पॉइंट में वर्ड आर्ट का प्रयोग करते हुए जो है आप लोगो भी बना सकते हैं, मोहर भी बना सकते हैं और बैनर भी बना सकते हैं। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका जीके से आता है कि दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सही सहयोग संगठन यानी सार्क की स्थापना ये जो है आपका किस वर्ष में हुआ था? कभी कभी एग्जाम में जो है सार्क का फुल फॉर्म पूछा जाता है, तो South Asian Association for Regional Cooperation होता है और इसकी जो स्थापना है ना ये आपका 1985 में हुआ था और कहाँ पर हुआ था? तो ये आपका काठमांडू में हुआ था। तो 1985 ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि पहला गिरमिटिया पुस्तक ये जो आपका किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये जो पुस्तक है ना ये आपके गिरिराज किशोर के द्वारा लिखा गया था। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि रिंग की तरह शरीर में मौजूद है, तो रिंग की तरह जो शरीर में मौजूद होते हैं वो क्या होते हैं? तो एनालिडा में होता है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर ले तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि central soil salinity research institute ये जो आपका कहाँ पर स्थित है? तो देखिए ये जो central soil salinity research institute है ना ये आपका हरियाणा के हिसार में स्थित है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने मानवाधिकार ये जो है कब घोषित किया था? तो देखिए मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका 10 दिसंबर को मनाया जाता है और इनके द्वारा जो है कब घोषित किया गया था मानवाधिकार? तो ये आपका जो है 10 दिसंबर 1948 को घोषित किया गया था। तो 35 का ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका साइंस से आता है कि कॉकरोच में निषेचन कहाँ पर होता है? तो देखिए कॉकरोच में जो निषेचन है ना ये आपका आंतरिक में होता है। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि आने वाले वर्ष में एच एफ सी को बंद करने के लिए उद्योग के परामर्श से भारत एक राष्ट्रीय रणनीति विकसित करेगा और यह जो है कब तक समाप्त कर देगा? तो देखिए शुरुआत जो हुई थी इसका 2021 में हुआ था और ये जो समाप्त है ना ये आपका 2023 में हो जाएगा। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका है कंप्यूटर से प्रश्न आया था किसमें जो है मेमोरी प्रबंधक एक प्रक्रिया को आवंटित उपलब्ध मेमोरी के सबसे बड़े खंड में रखता है? तो ये कौन रखता है? तो ये आपका पेजिंग रखता है। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका था कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के वर्तमान में कितने सदस्य राज्य राज्य ने यहाँ पर देश होगा? तो देखिए विश्व स्वास्थ्य संगठन के वर्तमान में जो है एक टोटल अभी वर्तमान में एक सौ चौरानवे देश हैं, लेकिन ऑप्शन में एक सौ चौरानवे नहीं दिया हुआ है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि एम का मान पूछा गया था कि किसके बीच रहता है। तो देखिए एमपीसी का जो फुल फॉर्म होता है ना, वो आपका मार्जिनल प्रोपेंसिटी कंज्यूम होता है और इसका जो वैल्यू होता है वो आपका जीरो और वन के बीच में रहता है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि विशिंग का मतलब क्या है। तो देखिए विशिंग का मतलब क्या होता है कि ऑनलाइन जो फ्रॉड होते हैं ना, ये सब वगैरह के बारे में पूछा गया था। तो देखिए विशिंग में आपका फिशिंग भी होता है, वायस फिशिंग भी होता है, एमएस फिशिंग भी होता है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका साइंस से प्रश्न आया था कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस को जो है स्क्रबर के प्रयोग द्वारा हटाया जा सकता है। तो देखिए ये जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है ना, इसको स्क्रबर के प्रयोग द्वारा हटाया जा सकता है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि थायराइड ग्रंथि का बड़ा होना सामान्यतः क्या कहलाता है। तो देखिए थायराइड ग्रंथि का बड़ा होना सामान्यतः आपका घेंगा यानी ग्वाइटर कहलाता है। तो ऑप्शन ए घेंगा जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, विश्व कोढ़ दिवस 2021 का केंद्रीय भाव क्या था। तो देखिए विश्व कोढ़ दिवस 2021 का जो केंद्रीय भाव था, कोढ़ को हराना, कलंक समाप्त करना और मानसिक स्वास्थ्य की वकालत करना। ऑप्शन बी जो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका एक केमिस्ट्री से था, ये आपका दिया हुआ था इक्वेशन और इसके बाद आपका क्या फॉर्म बनेगा ये पूछा गया था। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि हमारा एन ओ टू दिया हुआ है, तो हमारा ये कौन सा ग्रुप का है, तो नाइट्रो ग्रुप का है। और यहाँ पे हमारा देख सकते हैं कि क्या हो रहा है, तो यह हमारा अपचयन प्रक्रिया हो रहा है, यानी क्या हो रहा है, तो रिडक्शन की प्रक्रिया हो रहा है। और रिडक्शन की प्रक्रिया में क्या होता है, तो हाइड्रोजन जो आपका वो जुड़ता है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ना वो क्या हमारा आ जाएगा, तो देखिए हाइड्रोजन जुड़ने के बाद तो हमारा एन एच टू जुड़ेगा और एन एच टू इसमें किसमें है, तो एनिलीन में है। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है जो कि कंप्यूटर से है कि पेज टैब में किसका प्रयोग प्रिंट को घटाने या बढ़ाने के लिए होता है। तो देखिए पेज टैब में जो है आपका पैमानीकरण का प्रयोग जो है प्रिंट को घटाने या बढ़ाने के लिए होता है। तो ऑप्शन डी पैमानीकरण आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका हिस्ट्री से था कि पुलकेशिन द्वितीय ने किस युद्ध में जो है मंगलेश का वध किया था। तो पुलकेशिन द्वितीय ने जो है ये अलवतु सिबिंगे के युद्ध में जो है मंगलेश का वध किया था। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका ये प्रश्न आया था जो कि आपका रिपीटेड प्रश्न है, ये आपका इकतीस अक्टूबर को भी पूछा गया था कि मुद्रास्फीति का पता रखने के लिए क्या प्रयुक्त होता है। तो मुद्रास्फीति का पता रखने के लिए जो ये सीपीआई का जो है प्रयुक्त होता है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था जो कि कंप्यूटर से था कि कौन सा एक मार्ग कूटकरण एल्गोरिदम है जो डाटा को कूटबद्ध करने या फिर कूट खोलने के लिए किसी कुंजी का प्रयोग नहीं करता है। तो ये हैश प्रकार जो है ये नहीं करता है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका था कि जिलों का एक समूह एक क्या बनाता है, तो मंडल बनाता है, जो पुलिस उप महानिरीक्षक पद एक अधिकारी की देखभाल में रहता है। तो मंडल ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि उबालने पर अंडे के सफ़ेद भाग को स्कंदन प्रोटीन ये जो है आपका किसका उदाहरण है? तो ये किसका उदाहरण है? तो ये आपका विप्रकृतिकरण का उदाहरण है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका एस्केरिस, ये जो है किसमें रोग करता है? तो देखिए ये जो एस्केरिस है ना, ये आपके आंत में जो है रोग करता है, यानी इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन में करता है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका है था कि बुनकरों के पर्यवेक्षण, आपूर्ति एकमात्र और वस्त्र की गुणवत्ता की परीक्षा हेतु ईस्ट इंडिया द्वारा नियुक्ति वेतन भोगी सेवक कौन सा है? तो ये गुमास्ता है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि खाद्य प्रसंस्करण में एफडीआई कितना परसेंट होता है? तो ये आपका हंड्रेड परसेंट होता है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका कंप्यूटर से था कि एक्सेल में किसकी त्रुटि होती है जब सेल संदर्भ में अवैध होता है? तो ये हैशटैग आर ई एफ का जो है त्रुटि होता है। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि राजस्व प्राप्तियाँ जमा ऋणहित पूंजी प्राप्तियाँ यानी एनडीसीआर और कुल व्यय के बीच का अंतर क्या कहलाता है? तो ये राजकोषीय घाटा कहलाता है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि सिंधु घाटी की सभ्यता का विशाल स्नान घर यानी ग्रेट बाथ जो ये कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका मोहनजोदाड़ो में स्थित है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले मोहनजोदाड़ो की खोज कब हुई थी? तो ये 1922 में हुआ था। और किसने किया था? तो ये राखल दास बनर्जी के द्वारा किया गया था। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था गोपनीय कुंजी क्रिस्ट सॉरी क्रिप्टोग्राफी को क्या कहते हैं? तो देखिए गोपनीय कुंजी क्रिप्टोग्राफी को जो है ये सिमेट्रिक इंस्क्रिप्शन भी कहा जाता है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका जीके से आया था कि माउंट मेरापी से हाल ही में फूटने वाला जो सक्रिय ज्वालामुखी है ना, ये किस देश में है? तो देखिए माउंट मेरापी से हाल ही में जो फूटने वाला सक्रिय ज्वालामुखी है ये आपका इंडोनेशिया देश में है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका कंप्यूटर से था कि टेक्स्ट की बनावट को परिवर्तित करने और प्रस्तुति को पढ़ने के लिए आसान बनाने की प्रक्रिया क्या है? तो ये प्रारूपण है। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अब जो हम लोग इंग्लिश को कर लेते हैं, पहला था कि इसमें जो आपका फ्रेजल वर्ब चुनना था, अप्रोप्रिएट फ्रेजल वर्ब कि he fill in the blanks business in the absence of his father, यानी फादर के एब्सेंस यानी अनुपस्थिति में जो है ये बिजनेस कौन करेगा, कैरी ऑन रखेगा, तो ये कैरिड ऑन यानी जारी रखेगा। तो ऑप्शन बी आपका, सॉरी ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। 92 की बात कर ले तो 92 में जो आपका ये तो आपका वर्ब दिया हुआ है, ये भी आपका वर्ब दिया हुआ है, ये भी आपका वर्ब दिया हुआ है, लेकिन ये जो आपका लिसेंशियस है ना, ये आपका एडजेक्टिव दिया हुआ है। तो ऑप्शन सी 92 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, चैरिटी का जो है सिनोनिम पूछा गया था। तो चैरिटी का मतलब क्या होता है कि दान करना होता है, और इसका जो करेक्ट आंसर होगा ना वो बेनेवोलेंस होगा। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट 94 की बात कर ले तो 94 में जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, when I got the option C correct हो जाएगा। 95 में आपका यहाँ पर जो है पूछा गया था कि Kiran was so afraid then his knees knocked one another, तो इसमें जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ईच अदर होगा। ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। अब जो हम लोग हिंदी के प्रश्न को देख लेते हैं।
दधि एक तत्सम शब्द है, उसका तद्भव शब्द क्या होगा? तो देखिए दधि का जो तद्भव शब्द होगा वो दही होगा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। राघव सामान बेचेगा, यह वाक्य कर्तृवाच्य में है, इसमें जो है कर्म वाच्य में बदलना था, तो कर्म में हम लोग के क्या देखना था कि के द्वारा किसमें ऑप्शन में दिया हुआ है, तो के द्वारा किसमें दिया हुआ है, तो राघव द्वारा सामान बेचा जाएगा, ये जो आपका क्या हो जाएगा, तो कर्म वाच्य हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका देखिए जिन संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बता जाती है उसे क्या कहा जाता है, तो विशेष से ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। बच्चे शेर को देखकर डर गए, यह वाक्य कौन सा कारक का उदाहरण है, तो यह आपका जो है कर्म वाक्य का उदाहरण, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। फिल इन द ब्लैंक्स धातु वे हैं जो किसी दूसरे शब्द से ना बने होने, जैसे करना, बैठना, चलना आदि है, तो ये किस प्रकार के हैं, तो ये आपके मूल धातु हैं, ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। तो सारा क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व करवा दिया है। अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो वीडियो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह का कंटेंट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.